हेलो दोस्तों, welcome to Safalta Mantra. दोस्तों उनहत्तर हज़ार भर्ती में आज जो कोर्ट की अपडेट है उसे लेकर एक बार फिर से मैं आप सबके बीच में आया हूं। और जैसा कि मैंने आप सभी लोगों को बताया था कि लगभग दो बजे से ढाई बजे से जो आप लोगों की आज की सुनवाई होनी थी प्रारंभ हो गई थी। और इसके अलावा आज क्या-क्या हुआ इन सब के बारे में बात करेंगे और आप आगे क्या फैसला आएगा, कब तक क्या डेट मिली है, इन सभी चीज़ों के बारे में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, चैनल को ना सब्सक्राइब किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी प्रकार की अपडेट्स मिलती रहें। और आगे हम लोग तैयारी भी प्रारंभ कराने वाले हैं, तो सभी अपडेट्स और तैयारी की वीडियो समय पर मिलती रहें। और साथ ही साथ दोस्तों इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए अब देखते हैं पहली अपडेट से। तो दोस्तों आज की बहस जो प्रारंभ की थी वो परिहार जी जो वकील साहब हैं, दूसरे मतलब कि शिक्षा मित्रों के वकील हैं, उन्होंने बहस प्रारंभ की थी परिहार जी ने। इसके बाद उनकी जब बहस पूरी हो गई, उन्होंने अपना पक्ष पूरा रख दिया। इसके बाद आए उपेंद्र नाथ मिश्रा वकील, इन्होंने अपनी बात रखी और इन्होंने अपनी बात में कहा कि ये जो सरकार कर रही है राजनीतिक लाभ लेने के लिए कर रही है, कट ऑफ को कम नहीं कर रही है और ये सरासर गलत है। तो दोस्तों ये उन्होंने अपनी कुछ बातें रखी, अपने कुछ तथ्य रखे, इसके अलावा कुछ कोर्ट के कागज़ दिखाए। इसके पहले परिहार जी ने भी बताया कि शिक्षा मित्र काफ़ी दिन से लगे हुए हैं, तो उन लोगों को इस प्रकार के दो मौके दिए जा रहे हैं, तो उनके आधार पर उन्हें ये मौका मिलना चाहिए और कट ऑफ को कम करना चाहिए। मतलब कि सिर्फ उन्होंने दलीलें दी और कुछ कोर्ट को कागज़ दिखाए, लेकिन किसी भी प्रकार के कोई भी जो मुख्य बातें थी वो नहीं कह पाए या उसके बारे में उनको कुछ जो ऑफिशियल सबूत वगैरह थे वो नहीं थे, इसलिए वो लोग सिर्फ इसी प्रकार की बातें करते रहे। तो उनकी जो बहस थी वो पूरी हो गई। अब इसके बाद दोस्तों आज की सुनवाई जो पूरी हुई, इसके बाद अब कल दोबारा से सवा दो बजे ढाई बजे तक सुनवाई प्रारंभ होगी इसी केस में। और इसके अलावा दोस्तों जो सरकार की तरफ से इस भर्ती के जो अधिकारी लोग थे वो लोग भी आज कोर्ट में मौजूद रहे और उनसे भी कुछ सवाल जवाब किए गए, इस प्रकार की खबर मिल रही है। तो दोस्तों ये कुछ अपडेट थी। इसके बाद दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण बात है वो आप लोगों को बतानी है। तो दोस्तों जैसा कि बताया जा रहा था कि डेली एक नई डेट मिल रही है, तो उसी क्रम में बताया जा रहा है कि कल सवा दो से बहस प्रारंभ होगी। इसके बाद परसों सुबह से बहस प्रारंभ करके परसों इस केस को फाइनल करने का पूरा प्लान बनाया जा रहा है ताकि परसों तक इसका रिजल्ट निकल आए। तो लगभग दोस्तों मान के चलिए ये आपके लिए खुशखबरी है कि परसों इस केस का फाइनल होने की पूरी संभावना है। परसों तक आप लोगों को कुछ खुशखबरी मिल सकती है क्योंकि इन लोगों की बहस पूरी हो चुकी है। कल जो सरकार की तरफ के वकील हैं और एक और वकील जो डॉक्टर साहब हैं वो अपनी बात रखेंगे। इसके बाद जो कोर्ट निर्णय लेती है वही उनका आदेश रहेगा। और उम्मीद करते हैं कि परसों छः तारीख है, छः तारीख को शाम तक पूरा बहस कंप्लीट होकर आप लोगों का रिजल्ट निकल आएगा। और जैसा कि उम्मीद जताई जा रही है कि परसों तक फाइनल अपडेट मिल जाएगी। उसी प्रकार से दोस्तों परसों इलाहाबाद कोर्ट में भी डेट लगी हुई छः तारीख को, तो उम्मीद करते हैं कि छः तारीख को आप लोगों की जो दोनों जगह की इलाहाबाद में और लखनऊ बेंच में दोनों जगह सुनवाई होकर एक ना एक जगह से तो रिजल्ट निकल ही आएगा। इसी प्रकार की हम लोग उम्मीद करते हैं दोस्तों। और ये कुछ आज की सुनवाई के अंश थे। तो आज जो परिहार जी वकील थे, इसके अलावा एलपी मिश्रा, इन दोनों लोगों ने अपनी बात रखी, अपने पक्ष को मजबूती से व्यक्त किया। तो अब देखना ये होगा दोस्तों इसका क्या प्रभाव पड़ता है, क्या रिजल्ट आता है। तो दोस्तों आज के इस पार्ट में इतना ही, यही कुछ आपको अपडेट देनी थी। तो कल तैयार रहिए, एक बार फिर से ढाई बजे से लगभग सुनवाई प्रारंभ होगी। तो इन सभी चीज़ों को पाने के लिए दोस्तों जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके पास में आपको एक बेल आइकन दिख रहा होगा, उसे भी ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन समय पर मिलता रहे। इसके अलावा जो लोग अगली वैकेंसी की तैयारी प्रारंभ कर चुके हैं उनको बता दूं कि प्लेलिस्ट में आपको सभी मेरे पिछले वीडियोज़ वगैरह मिल जाएंगे, उनको देख सकते हैं आप लोग और वहां से अपनी प्रारंभ तैयारी जो है वो प्रारंभ कर दीजिए। इसके अलावा अनअकैडमी पर भी आप लोग मेरे वीडियोस को ज़रूर देखिएगा, उसमें भी आपको यूपी टेट, सीटेट और शिक्षक भर्ती से संबंधित सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस टॉपिक वाइज दिए हुए हैं और इसके अलावा सभी टॉपिक कवर कर दिए गए हैं। तो दोस्तों जैसे ही कोई अपडेट मिलती है तुरंत बिल्कुल सटीक जानकारी मैं आप सबके बीच में लेकर आता रहता हूं, इसलिए इसे अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए, वीडियो को लाइक करना मत भूलिए और अपने जो आपके विचार हों उन्हें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। थैंक यू दोस्तों।